एक और Breaking News आ रहा है CA new course 2023 से रिलेटेड, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो में कौन-कौन से टॉपिक पे बात करेंगे। CA new course 2023 से रिलेटेड अपडेट करेंगे। अब तक का जितना सारा अपडेट आया सारा अपडेट एक वीडियो में कवर हो जाएगा। कुछ स्टूडेंट को ये Bad News लग सकता है, क्या CA new course आने में DELAY हो सकता है, इसके बारे में भी बात करेंगे और लास्ट में कंक्लूजन पे भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपको एक बार फिर से बोलें पूरा लास्ट तक देखना है। एक बार फिर से ये वीडियो को मैं रात में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। जैसे ही कोई अपडेट आता है तो मेरा कोशिश रहता है सबसे पहले आपको प्रोवाइड करने का। इस वीडियो के बाद मुझे लाइव डेमो वीडियो बनाना है, सर्टिफाइड कॉपी और वेरिफिकेशन के लिए कैसे अप्लाई करें आईसीएआई वेबसाइट के through. CA intermediate and CA final November 22 student के लिए वीडियो बनाना है। आप लोग मेरे हार्डवर्क को थोड़ा सा अप्रिशिएट करना चाहते हो तो छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड आपको सबसे पहले अपडेट मिल सके। और हाँ, आपके मन में कोई एडिशनल डाउट है वीडियो देख लीजिए, एडिशनल डाउट होगा तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहाँ पे मुझसे पूछ सकते हो। अपडेट देखने के लिए आपको सबसे पहले आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे चलना पड़ेगा। जैसे ही आप लोग आईसीएआई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आओगे तो आपको सबसे ऊपर में ही न्यू कोर्स से रिलेटेड एक सेक्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना और स्क्रॉल डाउन करके थोड़ा सा नीचे आ जाना। आईसीएआई ने ऑफिशियली तौर पे सबसे पहली बार अपडेट किया था 3 जून 2022 को। लास्ट ऑफिशियली तौर पे अपडेट हुआ है 24 जुलाई 2022 को। इसके बाद ऑफिशियली तौर पे एक भी न्यू कोर्स से रिलेटेड अपडेट नहीं आया है। हाँ, बट छोटा मोटा अपडेट आता रहा है आईसीएआई ने स्टूडेंट जर्नल के थ्रू या अपने मैसेज के थ्रू छोटा मोटा अपडेट करते आ रहे हैं अभी तक। डेली मेरे पास किसी न किसी स्टूडेंट का मैसेज आ जाता है न्यू कोर्स का क्या सिलेबस होगा, foundation, intermediate and final. ICAI already update कर रखे हैं पीपीटी के थ्रू, जो कि 6 जुलाई 2022 के डेट में अनाउंसमेंट आया था। आप लोग इस अनाउंसमेंट को देख सकते हो। अब बात करते हैं आज के अपडेट के बारे में। CA new course, CA Anupam Sharma sir को आप लोग जानते ही होंगे, जो लोग नहीं जानते उनके लिए बता दें, अनुपम शर्मा सर आईसीएआई के चेयरमैन रह चुके हैं 2013-14 सेशन में। इन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट किया CA new course के रिगार्डिंग में, तो आपको इसके बारे में जानना चाहिए। सर ने सबसे पहले अपडेट किए थे 13 जनवरी 2023 के डेट में काउंसिल मीटिंग के बारे में, जो कि होने वाला था 18-19 जनवरी 2023 को। इसके बाद सर ने आज के डेट में अपडेट किया, new course final decision will be taken on seven February 2023। Final decision आ सकता है 7 फरवरी 2023 को। इस अपडेट के बाद सर से एक स्टूडेंट ने पूछा क्या नवंबर 23 से न्यू कोर्स एप्लीकेबल हो सकता है या नहीं हो सकता। I know कि आपके मन में भी यही डाउट चल रहा होगा अभी। तो सर ने आज के डेट में एक और अपडेट किए। सर बोले कि अभी इस पोजीशन पे कोई नहीं है जो आपको बता सकता है कब से ये इंप्लीमेंट हो सकता है। न्यू कोर्स सिर्फ आईसीएआई के हाथ में नहीं है, इसमें गवर्नमेंट भी इन्वॉल्व है, तो इसीलिए वेट करने को बोल रहे हैं 7 फरवरी 2023 तक स्टूडेंट को। सबसे पहले गवर्नमेंट से अप्रूवल मिलेगा। आईसीएआई सब कुछ रेडी कर चुके, स्टडी मैट भी रेडी हो चुका है न्यू कोर्स से रिलेटेड। जैसे ही गवर्नमेंट से अप्रूवल मिलेगा और 15 फरवरी तक आईसीएआई अगर कोई अनाउंसमेंट निकाल देता है तो चांसेस हो सकता है, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कंफर्म, हो सकता है नवंबर 23 से एप्लीकेबल। और अगर थोड़ा ज़्यादा दिन DELAY हो जाएगा तो नवंबर 23 में न होकर के फिर मई 24 में चला जाएगा न्यू कोर्स। तो ये कुछ स्टूडेंट को ये Bad News लग सकता, हो सकता है ऐसा कि न्यू कोर्स में DELAY हो जाए, नवंबर 23 से न होकर के मई 24 में हो जाए। बाकी 7 तारीख को फाइनल डिसीजन आ जाएगा, क्या होने वाला क्या नहीं होने वाला है। सो बाकी अब आप लोग वेट करो आराम से, 7 फरवरी को डिसीजन आएगा। जैसे ही डिसीजन आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले वीडियो बना करके इन्फॉर्म कर देगा क्या रहा डिसीजन। और लास्ट में कंक्लूजन पे बात करते, चाहे आप मई का एग्जाम दे रहे हो, नवंबर 23 का एग्जाम दे रहे हो, आप लोग अभी करेंट कोर्स के हिसाब से पढ़ाई कंटिन्यू रखें। मेरा काम है अपडेट करना, मैं तो जो भी अपडेट आएगा वो सारा अपडेट करूंगा, लेकिन आप लोग अपना करेंट कोर्स के हिसाब से अपना पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। और लास्ट में छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, हम लोग का फैमिली मेंबर 2 लाख के करीब होने वाला है, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। अकेडमी पे Mega Scholarship Test हो रहा है, जो कि Test Date है 22 जनवरी 2023 2 PM से। स्कॉलरशिप वर्थ है अप टू 70 लाख। ये CA Intermediate के सब्सक्रिप्शन के लिए हो रहा है। इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करना बिल्कुल फ्री है। टेस्ट में पार्टिसिपेट करने का डायरेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया, उस लिंक पे क्लिक कीजिए और कोड यूज कीजिएगा CHARTEREDSTUDIES10 कूपन कोड। इस टेस्ट में बिल्कुल फ्री में पार्टिसिपेट कर सकते हो, तो जाओ आप लोग पार्टिसिपेट जरूर कीजिएगा। एक बार फिर से बोलें, स्कॉलरशिप टेस्ट जो कि हो रहा है 22 जनवरी 2023 को 2 PM से। इनरोल करने का डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अनअकैडमी पे आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। फास्ट ट्रैक बैच, सारथी बैच है। CA Intermediate ग्रुप 1 के लिए करना चाहो तो ग्रुप 1 के लिए ज्वाइन कर सकते हो, ग्रुप 2 के लिए करना चाहो तो ग्रुप 2 के लिए। 3 मंथ के सब्सक्रिप्शन पे अभी आपको 19% का डिस्काउंट मिल रहा है। एक ही सब्सक्रिप्शन से आप ग्रुप 1 और ग्रुप 2 दोनों का प्रिपरेशन कर सकते हो। ये फास्ट ट्रैक बैच है। 90% डिस्काउंट का ऑफर आज रात 12 बजे तक ही वैलिड है, तो आप लोग जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन लेकर के प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। सब्सक्रिप्शन लेने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप कोड जरूर यूज कीजिएगा CHARTEREDSTUDIES10 कूपन कोड, आपको एडिशनल डिस्काउंट मिल जाएगा। ज्यादा जानकारी के लिए आप लोग डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा।